मूरात्री सताकिष्ण, शन्मासादक्षि नायनं, तत्रचांद्रमसं जोति, योगी प्राप्य निवर्तते, तत्रचांद्रमसं जोति, प्राप्य निवर्तते, प्रकाश को प्राप्त करके लोटता है, तत्रचांद्रमसं जोति, प्राप्य निवर्तते, भावात्रचांद्रमसं जोति, धर्मों का दक्षिनायन मार्ग अधोमुखी चौमुखी ब्रह्मा का है। वहां बर्बस मृत्ति प्राप्त अर्ध योगी अनेकों से सुनी-सुनाई बातों के कारण से कलाबध ज्यान-चंद्र ब्रह्मा के धूमिल प्रकाश को प्राप्त करके इसी भठकाने वाले द्वैत स्वादी नरत में भूतादी बनकर लोड़ता है। जैसे चतुर मुखी ब्रह्मा के पक्षपाती, बी के प्रकाश्मनी, बी के जग्दीश, बी के रमेश आदी सारे ही मीची कुरी के ब्राह्मन सुक्ष्म देह ले रहे हैं। जो पुरुशोत्तम संगमी शूटिंग प्रम द्वापूर से ही भूत क्रेत भी बनते रहते हैं। यह बहुत बातों में वनीश्य आता था। तो न इeminश्य आता था. तो वह धूमिल प्रकाश हो गया, चंद्रमा का। उसे चंद्र Пक्ष को तो क्रश्नपक्ष क्योगो। वो कस्ण पक्ष है? ब्रह्मा के पार्ट से कनेक्टेड है। और सूर्य पक्ष है? मनसुक्ल पक्ष है। वो ज्ञान सूरी के पार्ट से कनेक्टेड है। सौम कहते हैं चंद्रमा को है और चंद्रमा का पार्ट है ब्रह्मा का क्योंकि चंद्रमा छीन होता है फिर चंद्रमा संपूर होता है जब दर्ती माता कन्याओं का प्रभाव पढ़ता है परचाया पढ़ता है तो छीन होता है और जब इनका परचाया उनका प्रभाव से दू होता है तो सारा चंद्रमा गोरा हो जागा तो यह बात किसकी है, कुन सी आत्मा की बात है, दादा लेखराज ब्रह्मा की बात है, जब ज्न सूरी का जो प्रैक्टिकल पार्ट है उसका असर पढ़ता है तो गोरा। और कज्या माताओं की प्रभाव में रहता है। तो थिरे थिरे, काला पन बढ़ता जा। यहां तक बढ़ते, बढ़ते हैं, हम आदाश्या के दिन पूरा काला। धुस्ते काले को कहते हैं कृष्न पक्ष। काला पक्ष। दक्रषणान मार्ग। है, अंदकार का मार्ग है, ऐसे गीता में बताया, अंदकार का मतलब भूत प्रेत बहुत काम करते हैं, जो दूसरे धर्म की आत्मा है न, ये धर्म होना का बहुत वर्चस्व रहता है। पर्चिम में, पर्चिमी सभिता में, पर्चिमी सभिता का हो, दक्षणी सभिता का हो, जहां मुसलमानों का और किस्चिन्स का राजीर, बहा सूर्य अस्त हो गया, सूर्य बहा चला गया, तो दक्षरायन हो गया, अब दक्षरायन से फिर उत्तरायन आता है, संच्यक्तर में। साथ नारायन बचे जो कम कलाव वाले हैं कम जन्म लेने वाले हैं सश्टी रूपी रंगमंच पर बाध में उतरने वाले हैं तो आल राउंड पार्ट बजाने वाले हैं या अधूरा पार्ट बजाने वाले हैं अधूरा पार्ट बजाते हैं नम्बरवार कम अनुभवी बनते हैं इस दुनिया के या हीरो पार्ट दारी के मुकावले बराबर अनुभवी बनते हैं जब कम पार्ट बजावेंगे तो अनुभवी भी कम बनेगे इसलिए वो कमजोर आत्में जब द्वापर शुरू होता है तो द्वैत वाधी युग में पहुँच करके और-और धर्मों के प्रभाव में आ जाती है वो इब्राहीम के इसलाम धर्म में करवर्ट हो जाती है वो नारायन भी कमकला के और उनकी सारी प्रजावी तो वो कमजोर आत्में ब्रह्मा की गोधी में पली है यह भी के आज से लेकर के और 69 अठारे ज़र्वरी तक अभी भी पल रही है क्योंकि ब्रह्मा की बुद्धी में अभी तक नहीं बैका है गीता का भगवान कौन है तो एकज भूल के कारण सारा सत्या ना सूता रहता है और दुनिया में असत्य का बोलवाला हूता रहता है वो ब्रह्मा को फालू करने वाली आत्म है प्रैक्टिकल जीवन का फालू नहीं करती है ब्रह्मा को उनके डायरेक्शन को फालू करती है शिव के डायरेक्शन को नहीं पकरती किसके डायरेक्शन को पकरती है देहदारियों के डायरेक्शन को ब्रह्मा के डायरेक्शन को पकड़ेंगे नहीं तो ब्रह्मा कुमार कुमारियों के डायरेक्शन को पकड़ेंगे तो कवंसावली कहे जाएंगे या मुखंसावली कहे जाएंगे पोख मने गोद से उनको प्यार है लेकिन मुख से निकली हुई जो भगवान सिर्व की बाते हैं, उनसे उनको प्यार नहीं है, चो ऐसी साब आत्में, चाहे वो नारैन ही क्यों नहों अधूरे कला वाले, और उनकी प्रजाबर की आत्में ही क्यों नहों, उसाब कनवर्ट होने वाली कच्ची आत्में, यहां संगम युग में भी, जीते जीप प्रारद नहीं पाती, जब तक उनका जीवन रहता है, तब तक प्राप्ति नहीं कर पाती, जैसे ब्रह्मा ने प्राप्ति नहीं की जीवन रहते, क्या जीवन मुक्ती पाई? जीवन रहते रहते मुक्ती नहीं पाई, तो उनके जो फालोर्स हैं, यह ब्रह्मा से जो प्यार लेने वाले हैं, वो भी अधूरे ब्रह्मन, शरीर छोड़ने वाले भूत प्रेत बनते हैं, शूप्षम शरीर दाण करते हैं, इस थूल शरीर छूट जाता है, और जो बेसिक नाली वाले हैं, आदार मूर्त ब्रह्मन, दूसरे दूसरे धर्मों के आदार जड़ों के बैठे हुए, उनकी इस्तिती अब ये बन गई है, कि वो जो दुनियावी धर्म गुरु है, जो रास्ता अपना रहे हैं, भक्ती मार का, उसी रास्ते को वो अपना ही लखुए, ज्ञान की बातों को सबको छोड़ते जा रहे हैं, क्यों छोड़ते जा रहे हैं? क्योंकि ज्ञान की गहरा को एडवांस पार्टी वालों ने पकड़ लिया, और वे एडवांस पार्टी की जो भी बाते निकलती है उनको तीर की तरह लगती है, जैसे राम के बान हो, तो तिल बिला जाती है सुनकर की, जवाब उन पर आता नहीं, इसलिए ग्रणा करते हैं, स्विकार्नी करना चाहते ह रत पकड़ एक, मले अन्दर से समझते है कि अ सच्चाय Peutu wa hygTC पिरोद करते हैं, तो सच्चाय influenzae कार नहीं करना है, ज्वाल जैदा इतना ज्यादा है, ज्वान घेहंखाक्र जैदा है कि मरते मर जाएंगे ब्रह्मा बाबा को याद करने वाले किसकी गति को पाएगी, जो ब्रह्मा की गति हुए होगी, वो यूनकी गति होगी, और उपड़े बड़े तीरी जाजी ज्यादा है, जैसे सरी छोड़ रहे है, जैसे ब्रह्मा ने अकाले मौत में सरी छोड़ा है, ऐसे उनकी भी अकाले म इसलिए मिलता है, जो ज्यादा पाप करते हैं, उनको थोड़े समय ज्यादा पाप न कर सकें, इसलिए उनको अपना सरीर नहीं मिलता है, क्योंकि शरीर के आधार पर ही पाप को नहीं बनता है, तो उनको सुक्षम सरीर मिल जाता है, तो थोड़े समय के लिए वो पाप न करें, उनके पाप का भुजात ज्यादा न बढ़े, इसलिए वो सुक्षम सरी मिलता है, मिलता जिनको है अकाली मोत वालों को, अकाली मोत किसकी होती है, जो ज्यादा पाप करते है प्रजापिता वाली आत्मा दुनिया की सबसे जास्ति ज्यानित हु आत्मा है, शिव बाबा के डाइरेक्शन्स को फालो करने वाली है, या नई फालो करने वाली है तो जो विधान को मानने वाला है, विधान को जानने वाला है, विधान के आधार पर सम्विधान के आधार पर चलने वाला है, वो सजा भोगेगा या नहीं भोगेगा? नहीं भोगेगा तो ये जो सूरिवन्सी आत्माएं है जो पहले नमबर की प्रजा है वो साप ज्ञानी तू आत्माएं है वो ऐसे पाप कर्म नहीं करती जगन ने जो उन्हें भूत प्रेत बनना पड़े ये तो चंद्रवन्सी की आत्में है इसलामवन्सी की आत्में है बहुत इये किशिनवन्सी की आत्में है या इनके छेडों की आत्में है जो और और धर्मों के बाप को दर्म पिताओं को फालू करती है उनके बताये जो सदा स्रेष्ट रास्ता बताता है कर्म अकर्म बिकर्म की गती बताता है और वो कर्म अकर्म की गती गीता में ही बताई गई है हार धर्मों के लोग गीता को उतना फालो नहीं करते है